तो भाई स्वागत है Fantasy Point Cricket में। और अब दोस्तों की जाए तो ECC T10 cover करने जा दोस्तों यहाँ पर फिनलैंड वर्सेस आपस स्पेन के बीच जो मैच हो रही है तो उस पर को आप ध्यान देखना। बात करें कौन से पे को आपको टीम में कौन से पे को ड्रॉप करना है और कौन रहेगा दोस्तों आज की इस मैच का बेस्ट कैप्टन वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। अब देखो डिटेल्स की बात करें कटेमा और स्पेन में मैच होगा और इस पिच की बात करेंगे कंडीशंस का। कंडीशंस की बात करें देखो जिस तरह से पिच ने बिहेव किया उसके अनुसार अगर टीम आप बनाते हो तो बहुत सटीक बहुत अच्छी टीम बना पाओगे। देखिए भाई ये इस विकेट पे बहुत सारे गेम्स हमने देखा है भाई, तो उसके अनुसार अगर देखा जाए तो 60 परसेंट यहाँ पर ये विकेट भाई बैटर्स को हमेशा सूट करता है। जिस फॉर्मेट में आप गेम देखो यहाँ पर चाहे वो टी टेन हो चाहे टी ट्वेंटी हो, हमेशा बैटर्स ने यहाँ पर राज किया तो बैटर्स को 60 परसेंट सपोर्ट मिलेगा और 40 परसेंट सपोर्ट दोस्तों यहाँ पर कही जाए तो बॉलर्स को मिलेगा। ये एकदम परफेक्ट किया जाए तो भाई पिच के बारे में स्नेह रहेगा और इसके हिसाब से टीम बनाना बहुत ही सटीक और बहुत ही अच्छी टीम बना पाओगे। देखिए एवरेजिंग स्कोर की बात करें तो वही 130 के समथिंग आप एक्सपेक्ट कर सकते हो भाई, लेकिन देखो मैं ये चीज बोलता हूँ कि ये नॉर्मल सा एक्सपेक्टेड स्कोर है, लेकिन अक्सर जो स्कोर बनेंगे वो 160, 170, 190 ऐसे स्कोर बनेंगे, वो चीज के लिए रेडी रहेगा। टॉस के मामले में मैं टी टेन को कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट मानता नहीं भाई, टॉस का कोई ऐसा बड़ा महत्व नहीं होता, इस बात को ध्यान रखिएगा। लास्ट के पांच मैच में अड़तीस विकेट गिरे जिसमें चौंतीस विकेट पेसर्स और चार विकेट स्पिनर्स के हाथ में लगे। देखिए हमेशा मैंने बोला है कि 90 परसेंट विकेट्स भाई पेसर्स को मिलता है और मात्र 10 परसेंट विकेट्स भाई यहाँ पर स्पिनर्स को मिलता है। इस हिसाब से आपको टीम रखना होगा, लाइक मतलब पेसर्स पे आपको ज्यादा फोकस करना है, स्पिनर्स पे मत करना चलेगा। रिसेंट मैच एट वेन्यू की बात करें भाई तो चेकआउट कर सकते हो। आगे बढ़ते अब देखिए जिन्होंने अभी तक दोस्तों टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं किया तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना है, क्योंकि जो भी हमारा अपडेट रहेगा वो सीधा सीधा आपको ही मिलेगा, तो बिल्कुल जुड़ जाइएगा। इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे रखा है, डिटेल्स पे फोकस करते हैं। अब देखिए स्पेन की बात करें भाई तो इनके दो मैचेस हो चुके हैं लीग में। अब देखो मोनिस की बात करें, दोनों में से दोनों गेम में दोस्तों इनको बैटिंग नहीं मिला, एनबी एनबी दोस्तों लिखा हुआ, आ, ना दोस्तों इन्होंने बैट किया ना दोस्तों यहाँ पर इन्होंने बॉल किया, कुछ भी इनको चांस नहीं दिया गया। तो फिलहाल देखो प्लेयर अच्छा है, अगर चांस मिलेगा तो बहुत अच्छा कर सकता है, चांस नहीं मिलेगा तो कुछ भी नहीं कर सकता। बाकी डोनाल्ड की बात करें, पहला मैच 20, उसके पहले छियासठ का स्कोर किया, बहुत स्पेशल प्लेयर है भाई। जैसा कि मैंने शुरुआत से आपको बोला है कि देखो भाई ये बैटिंग बहुत अच्छा करता है, अच्छा के साथ साथ कंसिस्टेंट भी है, तो भाई कुछ बनाना चाहो तो जरूर बना सकते हो। एल बंस पहला मैच खेला, दो ओवर की बॉलिंग की डेथ ओवर्स में, लेकिन सफलता तो नहीं मिला, डिफेंस रहेगा। बाकी एहसान की बात करें तो विकेट कीपर सेक्शन में है, दोनों में से दोनों गेम में इनको चांस नहीं मिला। अब देखो अभी भी इनका सिलेक्शन देखोगे तो आपको जो है आ, करीब सत्तर या अस्सी परसेंट दिखेगा। अब देखिए क्या सेंस बनता है, जब बंदा बैटिंग करने ही नहीं आएगा तो उसको पिक करने के क्या सेंस बनता है दोस्तों। वही अगर डेविडसन के साथ है, दो मैच खेला, दोनों मैच में इसको बैटिंग नहीं मिली। हसलीम दार की बात करें, हमने तो बैटिंग से एक्सपेक्ट किया था कि करेंगे, लेकिन दोनों मैच में एक एक विकेट इनके हाथ दोस्तों लगा है, तो भाई इंपॉर्टेंट रहेंगे एज अ बॉलर, ठीक है।
अब देखिए कब ये ऊपर बैटिंग करने आ जाए ना ये तो अलग बात है, पर दोस्तों बहुत अच्छा प्लेयर है। अब देखिए इतने सारे प्लेयर को आप समझते हो, जानते हो, बट इनमें से अगर सही मायनों में प्लेयर को चुना जाए जो हमारे एग्जैक्ट इंपॉर्टेंट होंगे, तो पहला तो कैल को ट्राई करो, बंस को ट्राई करो, हसलीम दार को ट्राई करो। बस ये तीन सबसे बेस्ट चॉइस ऑप्शंस रहेंगे जिनको मैं क्लियरली बोल सकता हूं कि आज की इस मैच में आप टीम में ऐड कर सकते हो। बाकी ये सारे के सारे उतने जस्टिफाई नहीं करते भाई जिन पे मैंने क्रॉस टाइप लगा दिया, क्योंकि भाई इनका कोई गेम दिखता नहीं, अगर ना ही बॉलिंग करते ना ही बैटिंग करते तो भाई किस हिसाब से इनको पिक करेंगे। आगे बढ़ते अब देखिए इकबाल की बात करें, पहला मैच मैंने काफी अच्छा भाषण इनके बारे में दिया था। पहला मैच में बंदा तीन विकेट ले गया, सेकंड मैच में जीरो विकेट मिला। तो भाई जब भी चीजें हमने आपको यहाँ पर देने की कोशिश की है वो अक्सर कामयाब होती है और आपको बेनिफिशियल साबित होती है। बस फर्क ये है कि लोग देख के समझते हैं तो अच्छा बेनिफिट होता है, बस कॉपी करते तो भाई बेनिफिट उतना नहीं होता, ठीक है। अब देखो भाई यहाँ पर याजिर अली ओपन करेंगे, पहला मैच सैंतीस, दूसरा मैच आठ, कुछ खास बहुत स्पेशल तो नहीं, बट टीम में रखो। आदिल दोनों गेम्स में एक एक विकेट, और बी खान की बात करें तीन नंबर पर आया था लास्ट मैच में और यहाँ पर सोलह रन का स्कोर किया, उससे पहले बैटिंग नहीं मिला। अतीफ की बात करें पहला मैच में दो विकेट, सेकंड मैच में भाई विकेट नहीं मिला। अब देखिए इतने सारे प्लेयर को हम देख रहे समझ रहे, बट इंपॉर्टेंट व्यू से देखा जाए तो याजिर अली है, फिर दोस्तों अतीफ है, और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आर आदिल को as a trump card, Iqbal को एज अ ट्रम्प कार्ड। तो भाई देखो ये जो है स्पेन का प्रॉपर दोस्तों हमारे हिसाब से आपके लिए डिटेल्स रहेगा। बात करेंगे फिनलैंड का। देखिए फिनलैंड की बात करें, फ्लेंशी की बात करें तो भाई तो पहला मैच तेरह, सेकंड मैच तेरह, बहुत स्पेशल तो नहीं रहा, बट मैं एक चीज बोलूंगा कि स्मॉल लीग में इसको लो ना लो, लेकिन ग्रैंड लीग में जरूर से जरूर ट्राई करना, बहुत इंपैक्टफुल ये बंदा हो सकता है, ध्यान रखना। अब्बास भट्ट की बात करें तो छब्बीस आठ इनका दोस्तों परफॉर्मेंस रहा है, ग्रैंड लीग के लिए स्पेशल हो सकते हैं और रखना, ओपन करेगा। बॉलिंग का तो पता नहीं, नहीं किया पिछला मैच, बट बैटिंग अच्छा करता है। बाकी ओवरन की बात करें, एक और ट्रम्प कार्ड प्लेयर जो स्मॉल लीग के लिए बेटर हो सकता है, सोलह सात। देखिए स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा लगा जिस प्रकार से देखो दोनों प्लेयर्स ऐसे हैं भाई कि अगर चलेंगे तो अकेले ही सौ डेढ़ सौ रन मार देंगे दस ओवर में, तो फोकस करना दोनों में से किसी एक को फिलहाल मैं स्मॉल लीग में लूंगा, बट आप चाहो तो दोनों को ले सकते हो। अमजद शेर पहला मैच की जाए तो पांच प्लस एक विकेट, सेकंड मैच तैंतालीस प्लस दो विकेट इंप्रेसिव है। बाकी कोचे की बात करें तो पहला match zero wicket, second match तीन विकेट ठीक ठाक होगा। सलून की बात करें पहला मैच बारह प्लस जीरो, सेकंड मैच छब्बीस प्लस जीरो। कैप्टन के लिए सबसे अच्छा ऑप्शन क्योंकि one down batting plus confirm over की बॉलिंग क्या चाहिए भाई, स्पेशल तो है, ठीक है। अब देखो भाई यहाँ पर अब्बास, अमजद शेर, ये और ये भाई दोनों, ये चार जो ऑप्शन है ये फिक्स प्लेस है जिनको मैं लूंगा टीम में। बाकी ये ट्रम्प कार्ड, ये ट्रम्प कार्ड ग्रैंड लीग की टीम में यूज करना। अब हम सीधा दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब देखिए भाई यहाँ पर लॉरे की बात करें कुछ खास नहीं, जय सिंघे को लेना पड़ेगा। पिछला जो मैच हो उसमें तो बैटिंग नहीं आई, बट उससे पहले ग्यारह रन का स्कोर किया। देखिए फिनलैंड की टीम थोड़ी सी बैटिंग में वीक जरूर है, बट इनके अंदर डेप्थ है टीम में भाई तो उस हिसाब से इस बंदे को लूँगा भाई, बैटिंग मिल सकता है। तांबे पहला मैच तीन प्लस एक विकेट, सेकंड मैच नौ प्लस एक विकेट इंप्रेसिव है। P Kumar trump card grand league के लिए और आर कुमार भी दोस्तों यहाँ पर ग्रैंड लीग के लिए भी एक सफलता मिला दो मैच में। तो इतने सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में से तांबे को लूँगा और विकेट कीपर सेक्शन जय सिंघे को लूँगा। बाकी ये ट्रंप कार्ड, ये ट्रंप कार्ड ग्रैंड लीग में यूज करना, प्रॉपर डिटेल से टीम पे फोकस करते। टीम की बात करें भाई आज के दोस्तों यहाँ पर बीट कीपर सेक्शन देखो, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले दोस्तों आपको वीडियो को लाइक करना काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है, तो बिल्कुल ही कंजूसी आपको नहीं करना भाई। चीजें आपके लिए बिल्कुल फ्री होती है, एक रुपया भी नहीं लगता भाई, तो एक लाइक जरूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ताकि नेक्स्ट मैच की वीडियो आए आप मिस नहीं कर पाओ। देखिए भाई ऑप्शन यहाँ पर बहुत मतलब सारे लाइक मतलब तीन ऑप्शन तो है ना भाई जो हमारे पास उपस्थित है, अवेलेबल है, बट सबसे इंपॉर्टेंट जय सिंह रहेगा। क्यों रहेगा? फिनलैंड का बैटिंग थोड़ा वीक है तो मे बी इनके चांसेस रहेंगे कि बैटिंग आ जाए। एहसान का तो मेरे को दूर दूर तक फिलहाल नहीं दिख रहा। अब वो बात अलग है कि इस मैच में ये ओपन आ जाएंगे तो वो अलग बात है क्योंकि एक्सपेरिमेंट हो जाएगा, बट ऐसे तो भाई फिलहाल कुछ दिख नहीं रहा कि इंपॉर्टेंट होंगे। बाकी भट्ट को रखूंगा, फिर दोस्तों यहां पर डोनाल्ड को पिक करूंगा और एक प्लेयर है जिस पे मेरी नजरें रहेंगी जो मतलब बहुत स्पेशल हो सकता है, मैं बात करूं भाई ओबरन, हमारा ट्रम्प कार्ड प्लेयर इस मैच का बहुत अच्छा स्पेशल हो सकता है और बाकी ग्रैंड लीग के लिए ये बंदा रहेगा। तो फोकस करो, बस ये सुनो और निकाल दो नहीं, इसको अप्लाई करो तब बेटर आपके लिए साबित होगा। तो दो प्लेयर्स को फिलहाल ये टीम में लूंगा। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में यासिर अली को पिक करो, सलेमन को पिक करो, अमजद शेर को पिक करो, हसलीम तार को पिक करो। टोटल भाई यहाँ पर चार प्लेयर्स को अफोर्ड मैं कर रहा हूँ, ठीक है, जिसमें से आप देख सकते हो चारों के चारों सेफ ऑप्शन है। इकबाल को मैं नहीं ले सकता क्योंकि सामने जो टीम है उसके शुरुआत के बैटिंग अच्छी है और इकबाल शुरुआत में ही बॉल लेके आता है, तो मुझे लगता है कि वहां पर हार्डली सार्डली एक आध विकेट ले सकता, उतना ज्यादा कोई बड़ा स्पेशल होगा नहीं। इधर से आपको दोस्तों कही जाए तो एल बंस, तांबे और कोयूचे और अतीफ, ठीक है, टोटल चार प्लेयर को मैं अफोर्ड कर रहा हूं, जिसमें से ध्यान रखो भाई चारों के चारों, सिर्फ ये अतीफ ही एक ऐसा ऑप्शन जो है मतलब सेफ है, बाकी सारे प्लेयर को देखो भाई दस परसेंट, तैंतीस परसेंट, बाईस परसेंट, मतलब सबके सब ट्रम्प कार्ड ऑप्शन है। देखो भाई इस गेम में बहुत ही ज्यादा ट्रम्प कार्ड प्लेयर है, बस सही तरीके से ट्राई करना है। बी खान भी अच्छा प्लेयर है ग्रैंड लीग के लिए, इंपॉर्टेंट हो सकता है, परवीन भी ग्रैंड लीग के लिए अच्छा हो सकता है और राजा तो भाई सेफ ऑप्शन है ही, मोहम्मद को भी ले सकते हो। तो फोकस करना भाई ग्रैंड लीग के लिए बहुत स्पेशल हो सकते हैं। कॉम्बिनेशन पे आओगे सिक्स फाइव का है कैप्टन, देखो भाई यहाँ पर फिलहाल सलमान के साथ चलूंगा और भाई याजिर अली के साथ फिलहाल वाइस कैप्टन चूज किया हूं। बात करते हैं टीम प्रो की। अब देखिए जनता के हिसाब से जाना चाहो तो जनता क्या करेगी, अमजद शेर को कैप्टन, याजिर अली को वाइस कैप्टन देगी। तो भाई जिनको सेफ जाना होगा इन दोनों के साथ जा सकते हो। अब हमारे हिसाब से ग्रैंड लीग की टीम बनाओगे तो भाई देखो पहला तो ये बंदा, दूसरा ये बंदा, तीसरा ये बंदा, ये तीन बड़े कमाल के हो गए। फिर अमजद शेर को एक आप रख लो और बॉलिंग से मैं बोलूंगा कि हसलीम दार एक रहेंगे और इधर से आप दोस्तों तांबे को ले लो भाई। तो टोटल ये छह ऑप्शंस रहेंगे जिनको आज की इस मैच में कुछ ना कुछ बना सकते हो। बाकी मैं आपको सीधा मिलूंगा टेलीग्राम चैनल पे Final Team के साथ में।